आई आपका स्वागत है मेरा नाम है डॉक्टर दीपक केड़कर आज हम बात करने वाले है इरिटेबल बॉवेल डिसॉर्डर और फंक्शनल डिस्पेप सियाई बिमारी के बारे में मैं मनोविकार सेक्षरोग संभोहन तथा वेस्टन मुक्जित अग्यों महाराष्ट में अकुला में प्रैक्टिस करता हूं यह दोनों भी पेट की बिमारी है आज कम से कम 10 से 15 प्रतिशत लोग ऐसे हमारे आबादी में पॉपिलेशन में कि उनको पेट की बिमारी सब तरह की जाज करने के बाद में पेट में कुछ निकलता नहीं है मकर तकलीप तो है अब यह इरिटेबल बाविल डिसाउडर जो है इसमें लखों लोग परेशान है करोड़ों रूपे खरचा हो रहे हैं इसके बारे में इसमें इन्वेस्टिकेशन करो जाज पड़ताल करो दवाई करोड़ रूपे खरचा हो रहे हैं और 10-15 प्रतिशत कितना बड़ा आकड़ा है इतने लोगों को यह बिमारी है अब इरिटेबल बावेल में होता क्या है कि यह बावेल जो है मतलब पचंस नुस्ताज हो चिड़ी-चिड़ी हो गई हो चिड़ी हो जैसा आदमी चिड़ी क्युँधना हो तो यहीं कुछ्छे थीचल के पिछले तीन मैने में यदि हर महने पिछले थीन मढ़िशार मैने ओर यह कम-से-कम तीन दिन इसको यह पेड़ा होतार्या प्र। लक्षन होते हैं तो समझना यह Irritable Boiled Disorder है। कि इसमें लक्षन मेनली कौंसे-कौंसे है ? कि लेटरीन होने के बाद में अच्छा लगता है, रिल्यूड लगता है। मार्ण पर दन ना होती नहीं नेक्स्ट लाड़ी नश्ट स्टूल यह शौच तो कभी-कभी बहुत पतलह होता है है मैं धक्रदोगी तो परिशाने होती अलसर हो जाते फिर विंशर्स होते है और यह पिमारी में पेट में दर्थ चाती में जलन पेट फुलना फिर पेट जाम हो जाना और पेट इसको अघले MP3 अनुच त है What । फिर फॉड़ा सदे ने खालेता है और दिन बर उसमें लगे रहता है मैं डिमारी दिमाहग में क्वोल सıntलकाय और नहीं करता हिए पर दिमाग में होने से वह काम में कॉंसेंटरेशन करता रूतपाता नक्ष्हमत को प्रॉडेक्टिविटी वह चैले सद् Continue र Woo sub नहीं गाना टाइम पर नहीं खाना पेट नहीं इसके वज़ बावल इस उडर और दूसरा है functional dyspepsia functional dyspepsia जो है ये भी पेट की बिमारी है इस में खारणा कमने के बाद में पेट बहुत ही फूल जाता है में लक्छन है उसका बहुत ही पेट फूल जाना पेट में दर्फ होता है है पेट में जलन है अपचन होता है और जी बशलाना, खाना-खाने की इच्छा नहीं होना, फिर उसके वाइसा कॉंसेंट्रेशन नहीं होना कोई भी काम में और पेट इतना फुल जाता है उसको लगता कि कुछ तो भी बांधा हुआ है पेट के ऊपर कभी कि बहुत acidity होती है जलन होना acidity होना कुछ खाने के बाद थोड़ा सा अच्छा लग जाना नगर खाया तो और पेट फूल जाता है इसलिए वो खाता ही नहीं फिर और एक बार लैट्रिन हो गया से निकल गए तो उसको थोड़ा सा अच्छा लगता है फिर डॉक्टर उसको थी थोड़ा थोड़ा खाओ क्यों घाना घाना पेड़ फूल जाता और बहुत तक्लिफ होती है सब तरह की जाच करने के बाद में है बेंदोस्कोपी जेख जैसरें अलग अलग तरह के एक स्रेज निकाले सोनोगराफी किया अलग जाच किया सब तरह किया परेशान है टोक्टर बोलते हैं कुछ भी नहीं पेट में अरुकिंट को फिर तक्लिफ हो रहे ना हो जूट ठोड़ी बोल रहा है मर्य डॉक्टर वी कि उसको बोलते हैं कि साइके टिसके तरफ जाओ करें कि डॉक्टर सके रफ जहाओ तो हम क्या पागल होगे कि हमको उसके तरब भेज रहे इसलिए वो आते भी नहीं और वो डॉक्टरों को बैन कर दालते इसलिए वो अपना पेशंट खो बैठेंगा इसलिए वो कभी फीजिशन जो किसके तरब रेफर नहीं करता क्योंकि उसने साइकेडिस का नाम लिया तो पेशेंटी भाग जाता तो इसमें हम उसको एंटी डिप्रेसंट एंटी एंग्जाइटी दवाई देते हैं जो काम में आती है और फिर पेट साफ करने की दवाई गैसे सकम करने की दवाई वो देते हैं मोटिलीटी जो है पचंस वंस्ता की जो मुमेंट है हल चल वो पर जाता है वहर वो डमात में वह मतलब साइको लगिवाट में चल रहा है मन में क्या चल रहा है वो देखना पड़ता है वह आम कांसिलिंग करते हैं बच्पन में कुछ लेंगी कात्यचार हुआ माबाप के साथ में कुछ तबी अन्बन है कुछ लोगों को माबाप के पुटी बहुत ही घुसा रहता है बहुत घुसा कि उन्हें यह अच्छा नहीं किया पैसे के बारे में प्राबलम है financial crunch है sex के बारे में प्राबलम है ऐसा लगता है कि कोई मेरे उपर प्रेम नहीं करता, प्यार नहीं करता, यह विक्ति खुद के ओपर भी प्यार नहीं करता, अपराधीपन की भावना रहती है, कुछ तभी पास्त में किया है, उसमें अपराधीपन की भावना है, उसके बारे में, या दिमाग में खुनस है, बदला लेने की भावना है, खुन psychological दिमाग में conversations चालू रहते हैं जिसके हुझे इसको पेट का problem होता है हम counseling के दोरे फिर सम्मोन hypnosis जिसमें हम past life regression करते हैं past life में चले जाओ और वहां कुछ हुआ क्या उसको याद दिलाने के लिए कोशिश करते हैं तो past life regression है वहां से cost धुनके निकालना counseling करना psychotherapy करना दबाई देना इससे वेक्तिव अच्छा हो जाता है अच्छा जीवन जी सकता है क्योंकि बहुत सारे करोड़ों हुपे हिंदुस्तान के उसमें जा रहे है करोड़ों man hours उसमें खर्चा हो रहे हैं लाखो लोग परिशान है तो इनका इलाज होना बहुत जुरू है ताकि जिवन लोग अच्छा जी सकेंगे आपके आजू बाजू में कितने सारे लोग होंगे हजारा लोग होंगे जिनको यह problem होंगा आप पूछेंगे तो लोग बोलते नहीं ना किशके पास में जाते हैं साहर कांव करना में तो अब तो यह जरूर करना मैं हमारा जो लक्षा है वो है सब के लिए मांसिक स्पास्तिर वेशन मुक्त भारत हम अलल जगह जाते भाशन करते आप भी हमको कहीं बुला सकते हैं एल्ट एजूकेशन के लिए रोटरी के लबे लॉएंस लबे वहां बुला लीजे जहां भी आप काम कर कि लिए निक करो ताकि मेरे वीडियो के नुरुचन आपको सबसे पहले बार आजाएंगे वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद है इस